गाइस लास्ट की दो वीडियो से हम लोग देख रहे हैं Arduino program सीरीज़ की ट्यूटोरियल वीडियो, यानी कि हम लोग प्रैक्टिकल वीडियो हम लोग देख रहे हैं। आज की वीडियो में मैं फिर से उसको कंटिन्यू करने जा रहा हूँ और आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा if else else if को हम लोग कैसे अपने program में इम्प्लीमेंट करते हैं। आज हम लोग इसकी हेल्प से हम लोग एक program बनाएंगे, एक दो program बनाएंगे। मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि हम लोग अपने program में इसको यूज़ कैसे कर सकते हैं। इसके सिंटैक्स को भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए गाइस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो गाइस मैंने कोड को ऑलरेडी पहले से ही बनाकर रखा हुआ है, तो चलिए हम लोग सिंपली सा इसे कॉपी कर लेते हैं। आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं हमारा कोड जो है कॉपी हो गया है। तो चलिए गाइस हम लोग वन बाय वन अपने कोड को समझते हैं। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मैंने कोई भी फंक्शन के बाहर कुछ भी मैंने डिफाइन नहीं किया। वो ऐसा इसलिए क्योंकि मैं सीरियल मॉनिटर से काम लेने वाला हूँ, तो इसमें मैंने कोई सा भी वेरिएबल, कोई सा भी कुछ भी डिफाइन नहीं किया। यहाँ डायरेक्टली मैंने लिखा है वाइड लूप, सॉरी यहाँ डायरेक्टली मैंने लिखा है वाइड सेटअप। अब उसके कर्ली ब्रैकेट के अंदर हम लोग लिख, मैंने लिखा है सीरियल डॉट बिगिन, मतलब सीरियल मॉनिटर को इनिशियलाइज किया। मैंने ऐसा क्यों किया या इसके बारे में मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूँ, आप लोग वहाँ जाकर देख सकते हैं। मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अब नेक्स्ट लाइन में हम लोग चलते हैं वाइड लूप। वाइड लूप नाम के फंक्शन के अंदर मैंने जो भी काम किया है इसी के अंदर किया। तो इसके अंदर हम लोग आते हैं कर्ली ब्रैकेट के अंदर। तो सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिलेगा एक मैंने वेरिएबल बनाया है आई नाम का, जिसको मैंने ज़ीरो से इनिशियलाइज़ किया है। अब ज़ीरो से इनिशियलाइज़ करने का मतलब यह है कि मैं यहाँ पर डायरेक्ट मैं इंट आई, उसके बाद फिर सेमी कोलन से इसे टर्मिनेट भी कर सकता था। लेकिन गाइस क्या होता है कि हमारा जो Arduino है जब स्टार्ट होता है तो मैं उसमें कुछ भी वैल्यू असाइन जब तक नहीं करूँगा तब तक वो कुछ को, कोई सा भी वैल्यू को ऐड कर सकता है। अब नेक्स्ट लाइन में चलते हैं। मैंने यहाँ पर यूज़ किया है do while loop का if else को समझाने के लिए। तो गाइस do while loop को मैं पहले ही इससे पहले वाली वीडियो में डील कर चुका हूँ कि ये कैसे काम करता है। तो गाइस मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग वो वाली वीडियो को देख कर आए होंगे। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट लाइन में चलते हैं। अब do loop के अंदर हम लोग आते हैं कर्ली ब्रैकेट के अंदर। अब हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि सीरियल डॉट प्रिंट मैंने आई का जो वैल्यू है प्रिंट कराया सबसे पहले do loop के अंदर। ऐसा क्यों? क्योंकि जब मैंने आई की वैल्यू को ज़ीरो रखा है, उसके बाद जब डू के अंदर आएंगे तो मेरा program एक बार रन होगा, बाद में हमारा कंडीशन चेक होगा। मैं एक बार फिर से बता देना चाहता हूँ, बाद में हमारा कंडीशन चेक होगा, पहले एक बार program हमारा रन होगा do do वाले सेक्शन के अंदर। तो इसमें आप लोग देख सकते हैं सीरियल डॉट प्रिंट आई, यानी कि हमारा जो आई का वैल्यू है सबसे पहले एक बार सीरियल मॉनिटर पे प्रिंट होगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं आई प्लस प्लस, मैंने इंक्रीमेंट ऑपरेटर का यूज़ किया। तो ये यहाँ पर क्या हो जाएगा कि आई का जो वैल्यू है ज़ीरो से प्लस प्लस यानी कि ज़ीरो से वन हो जाएगा। अब अब नेक्स्ट लाइन में हम मैंने लिखा है डिले, 100, मतलब कि 100 मिली सेकेंड के लिए मैंने program को डिले पे लगाया है, मतलब program डिले होगा 100 मिली सेकेंड के लिए। अब नेक्स्ट लाइन में हम लोग अपने मेन मुद्दे के ऊपर आते हैं, इफ. उसके बाद पैरेंथेसिस के अंदर मैंने कंडीशन लगाया है। इसको लिखने का सिंटैक्स ऐसा है कि हम लोग सबसे पहले इफ लिखेंगे, उसके बाद फिर पैरेंथेसिस के अंदर हम लोग कंडीशन लगाते हैं। कंडीशन ट्रू होना चाहिए तभी हमारा if else जो भी स्टेटमेंट है काम करेगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं if I equal to equal to, मैंने यहाँ पर दो इक्वल टू लगाया है असाइनमेंट ऑपरेटर। अगर एक लगाता तो मेरा program सही से काम नहीं करता, क्योंकि एक असाइनमेंट ऑपरेटर का मतलब program समझता है कि यहाँ पर कुछ असाइन हो रहा है, लेकिन मैं यहाँ पर कंपेयर कर रहा हूँ, तो इसलिए मैंने यहाँ पर डबल असाइनमेंट ऑपरेटर का यूज़ किया है। तो गाइस आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं if I equal to ten, मतलब कि हम लोग program को बता रहे हैं कि अगर आई सात के बराबर हो जाएगा तो हम लोग program से कुछ भी करवा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिखा है कर्ली ब्रैकेट के अंदर सीरियल डॉट प्रिंट लाइन, मतलब कि ये न्यू लाइन में प्रिंट होगा। हम लोगों ने यहाँ पर प्रिंट कराया है I is now equal to seven, इसको प्रिंट करवाना है हम लोगों को। जब भी आई सात के बराबर हो जाएगा तो हमारा program जो है सीरियल मॉनिटर पे I is now equal to seven print को, को प्रिंट कर देगा। अब नेक्स्ट लाइन में हमारा program चलेगा। अब हमारा program जो है कंडीशन चेक करेगा, while I is less than twenty one, मतलब कि हमारा program चेक करेगा कि आई की जो वैल्यू है ट्वेंटी वन से नीचे है कि नहीं। तो हमारी आई की जो वैल्यू है अभी ज़ीरो से वन हुई, तो ज़ीरो से वन यानी कि अभी आई की वैल्यू जो है इक्कीस से नीचे है। तो हमारा program फिर से उसके टॉप पे जाएगा और डू वाले सेक्शन में फिर से सीरियल डॉट प्रिंट आई का जो वैल्यू है प्रिंट करेगा। अब आई की वैल्यू कितनी हो गई थी, आई की वैल्यू इंक्रीमेंट होकर वन, तो अब वन प्रिंट होगा। अब फिर से यही सेम रिपीट करता रहेगा क्योंकि हम लोगों ने अपने program को लूप वाले फंक्शन के अंदर लिखा है। तो चलिए गाइज अब हम लोग इसको प्रैक्टिकली देखते हैं कि हमारा program सही से काम कर रहा है कि नहीं। तो गाइज चलिए हम लोग अपने program को एक बार कंपाइल कर लेते हैं। जब भी हम लोग कोई सा भी program लिखते हैं तो उसको सबसे पहले हम लोग कंपाइल करते हैं। आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं हमारा program जो है कंपाइलेशन फिनिश्ड हो चुका है। अब चलिए हम लोग इसको अपलोड करके हम लोग अपने सीरियल मॉनिटर पर देखते हैं कि हमारा program कैसे काम कर रहा है। तो गाइस आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीन पर सीरियल मॉनिटर पर कि हमारा जो program है सही से काम कर रहा है। यहाँ पर जब आई का वैल्यू जो है सात हो जा रहा है तो हमारा जो program जो है I is now equal to seven को प्रिंट कर दे रहा है, फिर से वो program को कंटिन्यू कर रहा है। तो ये तो था if if statement. अब बहुत सारे केसेस में क्या होता है कि हम लोगों को program में if else statement का यूज़ करना पड़ता है, मतलब कि if else, else if जो भी व्हाटएवर, तो हम लोग उसको यूज़ करते हैं। तो चलिए हम लोग अब उसको समझते हैं कि वो कैसे काम करता है।
अब गाइस मान लीजिए कि मैंने यहाँ पर एक कंडीशन लगाया है कि आई का जो वैल्यू है 21 से छोटा होगा तो वो हमारा जो program है फिर से रीसेट हो जाएगा, फिर से ज़ीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने लिमिटेशन लगाया 21 तक। अब इसके अंदर हम लोग कुछ भी कर सकते हैं या इसके लिमिटेशन को भी बढ़ा सकते हैं हम लोग। तो अगर मान लीजिए if else का हम लोग यूज़ कर रहे हैं else-if statement का, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मैंने if I equal to seven लिखा, उसके बाद फिर मैंने स्टेटमेंट को प्रिंट कराया। उसके बाद नेक्स्ट लाइन में जब उसका कर्ली ब्रैकेट क्लोज होगा उसके बाद हम लोग else-if लिखेंगे। तो इसको लिखने का सिंटैक्स कुछ इस टाइप से है कि हम लोग if लिखेंगे, उसके बाद फिर कंडीशन लगाएंगे, उसके बाद कर्ली ब्रैकेट के अंदर हम लोगों को अपने स्टेटमेंट को लिखना पड़ता है। उसके बाद फिर हम लोग नेक्स्ट लाइन में क्लोज कर्ली ब्रैकेट के बाहर हम लोग लिखेंगे else-if, else-if, उसके बाद फिर से हम लोग पैरेंथेसिस के अंदर कंडीशन लगाएंगे else-if. अब हम लोग लिखेंगे मान लीजिए कि आई की जो वैल्यू है लास्ट वाले केस में क्या था, सेवन था, अब हम लोग फोर्टीन रखेंगे इसको। अब गाइज आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं आई का जो वैल्यू है फोर्टीन हो जाएगा। तो हम लोग इसके बाद भी program से कुछ भी और भी करवा सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं else-if parenthesis के अंदर मैंने लिखा है आई फोर्टीन के बराबर हो जाएगा, तो हम लोग program से कुछ करवा सकते हैं। तो अब नेक्स्ट लाइन में हम लोग आएंगे यहाँ पे, अब फिर से हम लोग कर्ली ब्रैकेट देंगे। अब इस कर्ली ब्रैकेट के अंदर हम लोग program से कुछ और भी करवा सकते हैं। तो मान लीजिए मैं इसको कोड को कॉपी कर लेता हूँ। अब गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं else-if को लिखने का सिंटैक्स कुछ इस टाइप से है कि हम लोग सबसे पहले if लिखेंगे, उसके बाद फिर कर्ली ब्रैकेट के अंदर हम लोग जो भी स्टेटमेंट को रन कराना चाहते हैं उसको लिखेंगे। अब क्लोज कर्ली ब्रैकेट के बाहर हम लोग आएंगे, else-if लिखेंगे, उसके बाद फिर पैरेंथेसिस के अंदर हम लोग कंडीशन लगाएंगे। अब जब वो कंडीशन ट्रू हो जाएगा, मतलब कि आई जो है चौदह के बराबर हो जाएगा, तो हमारा जो program है नेक्स्ट लाइन को प्रिंट करेगा। अब इसके अंदर हम लोग प्रिंट ही क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हम लोग सीरियल मॉनिटर पे कुछ प्रिंट कराना चाह रहे हैं। अब मान लीजिए हम लोगों को यहाँ पर लिखना है, बहुत सारे program में क्या होता है कि हम लोगों को कंडीशन में स्विच लगाना पड़ता है। मान लीजिए बहुत सारा बटन है स्विच का, जिसे प्रेस करने पर कुछ हो, फिर दूसरे बटन को प्रेस करने पर कुछ हो, तो हम लोग उस केस में हम लोग else-if का यूज़ इस वहाँ पर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सीरियल मॉनिटर को लिया, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं नेक्स्ट लाइन में जब भी आई का जो वैल्यू है फोर्टीन हो जाएगा, तो हमारा program जो है I is now equal to fourteen को प्रिंट कर देगा हमारे सीरियल मॉनिटर पे। तो गाइज़ अब चलिए हम लोग इसको देखते हैं कि ये काम करता है कि नहीं। अब गाइज़ फिर से हम लोग हम लोगों ने program को मॉडिफाई किया, तो इसको हम लोग फिर से कंपाइल करेंगे। गाइज़ आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमारा program जो है कंपाइल हो गया है। अब हम लोग इसको अपलोड करेंगे।
स्केच अपलोडेड। अब हम लोग अपने सीरियल मॉनिटर पे जाएंगे। अब गाइज आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं सेवन को भी प्रिंट कर रहा है, फोर्टीन को भी प्रिंट कर रहा है। तो गाइज आज की वीडियो में मैंने बताया कि if statement और else-if statement को हम लोग अपने program में कैसे यूज़ करते हैं। एक बेसिक से एग्जांपल से मैंने समझाने की कोशिश की है कि ये दोनों कैसे काम करते हैं। गाइस वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो इसे लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और अगर आप लोग Arduino program प्रोग्रामिंग सीखना चाहते हैं तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।